आज हम एक बहुत ही गंभीर विषय पर चर्चा करने वाले हैं और वह है कि भारत और कनाडा के बीच चल रहा राजनयिक विवाद। अब ये विवाद तब शुरू हुआ जब कनाडा के प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने भारत पर आरोप लगाया कि भारत की एजेंसीज का हाथ कनाडा में बसे एक खालिस्तानी लीडर हरदीप सिंह निज्जर की हत्या में है। भारत ने इन आरोपों को बेबुनियाद बताया है, लेकिन ये पूरा मामला इंटरनेशनल राजनीति का एक बड़ा मसला जो है वो बन गया है। इस वीडियो में हम समझेंगे कि कैसे ये विवाद इतना बड़ा हो गया, खालिस्तानी मूवमेंट का क्या रोल है इसमें, और बीच में ये जो लॉरेंस बिश्नोई है इसका नाम कहां से आ गया। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे जो प्राइम मिनिस्टर हैं कनाडा के ट्रूडो, उनका आरोप क्या है, निज्जर हत्याकांड का एग्जैक्टली मुद्दा क्या है। तो देखिए भाई, ये जो जस्टिन ट्रूडो है ना, इन्होंने सितंबर 2024 में एक पब्लिक स्टेटमेंट दिया था जिसमें इन्होंने भारत पर डायरेक्ट आरोप लगाया था कि जो ये हरदीप सिंह निज्जर है ना, इसकी हत्या के पीछे भारत की सरकार और उसकी जो एजेंसीज हैं उसका हाथ है। निज्जर एक प्रोमिनेंट खालिस्तानी लीडर थे जो भारत के पंजाब से एक अलग खालिस्तान राज बनाने की मांग करते रहे थे। ट्रूडो के मुताबिक उनके पास इस बात के प्रमाण है कि भारत की एजेंसीज ने निज्जर को मार गिराया है, लेकिन अब ये जो आरोप है ये बहुत ही गंभीर है और इसके पीछे का प्रमाण अभी तक सामने नहीं आया है। अगर हम भारत की बात करें तो भारत ने इन आरोपों को झूठा बताया है और कहा है कि ये जो राजनयिक संबंध है इनको बिगाड़ने की कोशिश जो है वो की जा रही है। अब मैं आपको ये ना एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ। तो देखो भाई, जब भी एक प्रधानमंत्री किसी दूसरे देश पर इतना सीरियस आरोप लगाता है तो बिना, वो भी बिना सॉलिड प्रूफ के, तो ऐसा करना राजनयिक संदर्भ में बहुत नुकसान जो है वो पहुंचाता है। जैसे कि आप अपने पड़ोसी पर झूठा इल्जाम लगा दें और जब वो जवाब मांगे तो आप चुप हो जाएं। अब हम जानते हैं कि भारत की इस पर क्या प्रतिक्रिया जो है वो रही है। तो जो भारत है उसने ट्रूडो के आरोपों पर बहुत ही सख्त प्रतिक्रिया दी है। भारत ने कहा है कि इन झूठे आरोपों के लिए कोई जगह नहीं है और अगर कनाडा के पास, पास कोई प्रमाण है तो वो इंटरनेशनल फोरम पर पेश करे। इसके बाद भारत ने कनाडा के डिप्लोमेट्स को अपने देश से निकाल दिया और कनाडा ने भी कुछ ऐसा ही कदम जो है वो उठाया है। अब ये जो भारत ने किया है ये टिट फॉर टैट की सिचुएशन जो है वो बना दी है।
भारत और कनाडा के डिप्लोमेटिक रिलेशन पर इसका बहुत बुरा असर पड़ रहा है। साथ ही दोनों देश अपने डिप्लोमेट्स को भी वापस बुला रहे हैं, जिससे दोनों के बीच भरोसा और कमजोर हो रहा है। जैसे अगर मैं आपको बताऊं तो अगर आपके दोस्त के साथ कोई मिसअंडरस्टैंडिंग के चलते दोनों तरफ से कम्युनिकेशन ब्रेक हो जाए तो दोस्ती काफी मुश्किल में आ जाती है। राजनयिक संबंधों में भी वैसा ही जो है वो होता है। कम्युनिकेशन सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो यहाँ पर होता है। अब चलिए बात करते हैं खालिस्तान मूवमेंट की भूमिका की, कि एग्जैक्टली यहाँ पर ये जो खालिस्तान मूवमेंट है इसकी भूमिका क्या है और कनाडा का जो स्टैंड है वो क्या है। तो ये जो विवाद चल रहा है इसकी एक बड़ी जद है खालिस्तानी मूवमेंट। कनाडा में सिख डायस्पोरा की एक बड़ी संख्या है, जिसमें कुछ लोग खालिस्तानी के समर्थक हैं। खालिस्तान एक अलग राष्ट्र की मांग करता है जो पंजाब के कुछ हिस्सों में बनाया जाए। भारत ने हमेशा इस मूवमेंट का विरोध किया है क्योंकि ये देश की अखंडता के खिलाफ है। लेकिन अगर हम कनाडा की बात करें तो खासकर ये जो ट्रूडो है ना, ट्रूडो की गवर्नमेंट, इसने खालिस्तानी एलिमेंट्स की जो प्रकृति है या कहना चाहिए जो खालिस्तान एलिमेंट्स है, इनके तरफ एक सॉफ्ट स्टैंड जो है वो रखा है। फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पर खालिस्तानी सपोर्टर्स ओपनली भारत के खिलाफ प्रोटेस्ट करते हैं। भारत ने कई बार ट्रूडो गवर्नमेंट से कहा कि वो अपने देश में एक एंटी इंडिया एक्टिविटीज को रोके, लेकिन ट्रूडो ने इसे इंटरनेशनल या ऐसा कहना चाहिए कि इंटरनल मैटर कहकर अवॉइड जो है वो कर दिया। अब देखो यहाँ पर आप सोचो जरा कि आपके पड़ोस में कुछ लोग आपके खिलाफ ओपनली बात करते हैं, लेकिन जब आप कंप्लेन करते हैं तो भाई पड़ोसी बोलता है ये तो उनका फ्रीडम ऑफ स्पीच है, इससे आपको फ्रस्ट्रेशन होता है, लेकिन लीगली आप ज्यादा कुछ नहीं कर पाते। तो भाई यही जो है वो भारत और कनाडा के बीच सिचुएशन बनी हुई है। अब हम बात करते हैं कि भाई ये लॉरेंस बिश्नोई का नाम यहाँ बीच में कहाँ से आ गया और क्यों आ गया। तो ये जो विवाद है ना, ये तब और उलझा जब कुछ कैनेडियन मीडिया रिपोर्ट्स ने लॉरेंस बिश्नोई का नाम निज्जर के मर्डर से जोड़ा। लॉरेंस बिश्नोई एक नोटोरियस गैंगस्टर है जो भारत और इंटरनेशनल लेवल पर अपनी एक्टिविटीज के लिए जाना जाता है। उसका नाम पहले भी सलमान खान को धमकी देने वाले केस में आया था और साथ ही साथ अभी जो बाबा सिद्दीकी की हत्या हुई है उसमें भी उसका नाम जो है वो सामने आ रहा है। अब कनाडा की जो कुछ रिपोर्ट्स है ना, वो कहते हैं कि बिश्नोई के कनाडा बेस्ड नेटवर्क का निज्जर की हत्या में जो है वो हाथ है। हालांकि अगर हम भारत के संदर्भ में बात करें तो भारत ने जो है वैसे बेबुनियाद बताया है, लेकिन ये नाम कंट्रोवर्सी को और ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड जो है वो बना रहा है।
अगर हम बात करें तो ये वैसा ही है जैसे एक नोटोरियस क्रिमिनल का नाम किसी भी क्राइम में ऑटोमेटिकली ले लिया जाए, क्योंकि उसका रिकॉर्ड ऐसा ही है। तो बिश्नोई का नाम भी जो है बस कंट्रोवर्सी में नमक डालने जैसा है, लेकिन असली प्रूफ अब तक जो है वो नहीं मिला है। अब हम बात करते हैं ये जो राजनयिक तनाव हुआ है इसके आगे का रास्ता जो है वो क्या है। तो भारत और कनाडा के बीच राजनयिक संबंध इतने खराब हो गए हैं कि दोनों देश अपने डिप्लोमेट्स को एक दूसरे के देश से वापस बुला रहे हैं। अब देखो कितनी खराब सिचुएशन हो गई है। ये सिचुएशन तब तक ठीक नहीं होगी जब तक या तो ट्रूडो अपने आरोप के प्रमाण पेश करें या फिर अपने स्टेटमेंट्स को जो है वो वापस लें। भारत ने तो साफ-साफ कह दिया है कि वो बिना किसी प्रूफ के इन एक्यूजेशंस को नहीं मानेगा। अगर कनाडा अपनी साइड से कोई कॉन्क्रीट एविडेंस नहीं लाता तो दोनों देश के बीच राजनयिक संबंध और खराब जो है वो हो सकते हैं। तो ये था भारत और कनाडा के बीच चल रहे राजनयिक तनाव का पूरा विश्लेषण। ये मामला एक तरफ खालिस्तानी मूवमेंट के सपोर्ट का है तो दूसरी तरफ भारत के खिलाफ आरोपों का है। साथ ही साथ बीच में ही जो लॉरेंस बिश्नोई का नाम लिया गया है उससे भी जो है ये संबंध रखता है। भारत और कनाडा के बीच ये विवाद इंटरनेशनल राजनीति का एक गंभीर इशू बन गया है। अब हमें ये देखना होगा कि आगे क्या कदम जो है वो उठाए जाते हैं और क्या ये एक राजनयिक, ये जो राजनयिक तनाव बना हुआ है दोनों देशों के बीच, क्या ये आगे सुलझ भी पाएगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताएं। अगर कुछ पॉइंट्स मुझसे छूट गए हैं तो वो आप शेयर कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। इसके साथ साथ अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करना, शेयर करें ताकि ज़्यादा लोगों तक ये जो वीडियो है वो पहुंच पाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.